तपस्या बंद नहीं होनी चाहिए, प्रोग्राम चलना चाहिए, तपस्या का प्रोग्राम होना चाहिए, उसमें हर कॉंग्रेस के कार्यकरता को शामिल होना चाहिए, हर नेता को शामिल होना चाहिए, उस प्रोग्राम में दर्द लगना चाहिए, मुश्किल होनी चाहिए, प सोन्या गांधी जी, भुपेश बगेल जी, केसी वैनुगोपाल जी, प्रियंका गांधी जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सब वरिश्ट नेता, हमारे प्यारे कार्य करता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, और जो लोग इस अधिवेशन को टेलिविजन पे अलग-अलग स्टेट्स में देख रहे हैं, उनका भी मैं आज यहां स्वागत करता हूँ, चार महीने कन्या कुमारी से स्रीनागर तक भारत जोड़ो यात्रा हमने की, विडियो में आपने मेरा चहरा देखा, मगर हमारे साथ लाखों लोग चले थे, हर स्टेट में चले, बारिश में, गर्मी में, बरफ में, एक साथ हम सब चले, बहुत कुछ सीखने को मिला, अभी जब मैं विडियो देख रहा था, मुझे बाते याद आ रही थी, विडियो में आपने देखा होगा, पंजाब में, एक मेकैनिक, आकर मुझे से मिला, मैंने उसके हाथ पकड़े, और सालों का, सालों की जो तपस्या थी उसकी, सालों का जो दर्द था, जो खुशिच, जो दुख, जैसे ही मैंने उसके हाथ पकड़े, हातों से, मैंने बात पहचाने, वैसे ही लाकों किसानों के साथ, जैसे ही हाथ पकड़े थे, जैसे ही हाथ मिलाते थे, गले लगते थे, एक ट्रांस्मिशन सा हो जाता था, शुरुआत में बोलने की जरुवत होती थी, क्या करते हो, कित्ने बच्चे हैं, क्या मुश्किले हैं, ये एक एक डेड़ महीना चला, उसके बाद बोलने की जरुवत नहीं होती थी, जैसे ही हाथ पकड़ा, गले लगे, सन्नाटे में एक शब्द नहीं बोला जाता था, मगर जो उनका दर्द था, जो उनकी मेहनत थी, एक सेकंड में मुझे समझ आ जाती थी, और जो मैं उनसे कहना चाता था, बिना कुछ बोले वो समझ जाते थी, और माँ कहती हैं, हम घर छोड़ रहे हैं, तब तक मैं सोचता था कि, वो घर हमारा था, तो मैंने माँ से पूछा, माँ हम अपने घर को के छोड़ रहे हैं, और पहली बार माँ ने मुझे बताया, कि राहूल ये हमारा घर नहीं है, ये सरकार का घर है, और अब हमें यहां से जाना है, मैंने माँ से पूछा, मा कहां जाना है, कहती हैं, नहीं मालूम, नहीं मालूम कहां जाना है, मैं हैरान हो गया, मैंने सोचा था, कि वो हमारा घर था, बावंद साल हो गए, मेरे पास घर नहीं है, आज तक घर नहीं है, और हमारे परिवार का जो घर है, वो अलाबाद में है, वो भी हमारा घर नहीं है, तो, जो घर होता है, उसके साथ मेरा बड़ा अजीब सा रिष्टा है, मैं बारा तुगलक लेन में रहता हूं, मगर मेरे लिए वो घर नहीं है, तो जब मैं निकला, कनिया कुमारी से निकला, मैंने अपने आप से पूछा, कि भाई मेरी जिमेदारी क्या बनती है, अब मैं चल रहा हूं, भारत का, दर्शन करने निकला हूं, भारत को समझने के लिए निकला हूं, हजारों लाकों लोग चल रहे हैं, भीड है, मेरी क्या जिमेदारी है, मैंने थोड़ी देर सोचा, और फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, मेरे आफिस के लोगों को मैंने बुलाया, जो मेरे साथ थे, मेरे साथ चल रहे थे, मैंने उनको कहा देखिए, यहाँ पे हजार लोग चल रहे हैं, दख्का लगेगा, लोगों को चोट लगेगी, बहुत भीड है, हमें एक काम करना है, मेरे साइड मेरे सामने 20-25 फूट आगे, इस तरफ 20-25 फूट, इस तरफ 20-25 फूट, यह जो जगह है, यह जो खाली जगह है, जिसमें हिंदुस्तान के लोग आएंगे, हमसे मिलने आएंगे, अगले चार महीने के लिए वो हमारा घर है, मतलब यह घर हमारे साथ चलेगा, सुबह 6 बजे से शाम 7 बजे तक यह घर हमारे साथ चलेगा, और मैंने सब से कहा देखिए, इस घर में जो भी आएगा, अमीर हो गरीब हो, बुजर्ग हो युवा हो बच्चा हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी स्टेट का हो, हिंदुस्तान से बाहर का हो, जानवर हो, उसको ये लगना चाहिए, कि मैं आज अपने घर आया हूँ, और जब वो यहां से जाए, उसे लगना चाहिए, कि मैं अपने घर को छोड़ के जा रहा हूँ, छोटा सा आइडिया था, मगर इसकी गहराई मुझे तब नहीं समझाई, जैसे ही मैंने ये किया, जिस दिन मैंने ये किया, उस दिन यात्रा बदल गई, जादू से बदल गई, लोग मेरे साथ राजनिति बात नहीं कर रहे थे, मैंने क्या-क्या सुना है, मैं आपको बता भी नहीं सकता हूँ, हिंदुस्तान की महिलाओं ने मुझे क्या कहा है इस देश के बारे में मैं आपको बता नहीं सकता हूँ युवाओं के दिल में दर्ब क्या है कैसा है मैं आपको बता नहीं सकता समझा नहीं सकता कह सकता हूँ मगर बता समझा नहीं सकता हूँ कितना बोज उठा रहे हैं तो बिल्कुल रिष्टा बदल गया एक उधारन देता हूँ पता नहीं आपने शाइद नहीं देखा चल रहे थे हम सुबह सुबह साइड में एक महिला भीर में खड़ी थी जिजक के उसने ऐसे किया मुझे जैसे ही मैंने देखा मैंने उसको बिलाया मुझे बात अजीब सी लगी मेरे पास आई मैंने हाथ पकड़ा मुझे एक दम मालूम पढ़ गया कि कुछ ना कुछ गल्थ है जैसे मैं प्रियांका का हाथ पकड़ता हूँ वैसे मैंने उसका हाथ पकड़ा था कोई फरक ने मैंने सोचा उस समय मैंने सोचा मैंने उस समय सोचा ये मेरी बहन नहीं है ये मैं क्या कर रहा हूँ जो मेरा प्यार मेरी बेहन के लिए है मैं इसको कैसे दे रहा हूँ अजीब सा लगा मुझे मेरा हाथ पकड़ती है कहती है राहुल राहुल जी भाईया मैं आप से मिलने आई हूँ क्या बात है मेरा पती मुझे मार रहा है पीट रहा है मैंने का कब कहती है अभी अभी वो मुझे मार रहा था मैं घर से भागी हूँ आप से मिलने तो मैंने कहा कि पुलीस को बुलाए कहती है नहीं नहीं पुलीस को नहीं बुलाए फिर मुझे कहती है अब मैं जा रही हूँ वापिस फिर सिर्फ पिटने जा रही हूँ मगर मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती थी कि मेरे साथ क्या हो रहा है ये महिला के लिए नहीं है ऐसी लाख़ों करोणों महिला हैं इस देश में तो ये से मुझे सुनने को मिला और इस घर को हम आस्ते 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 जमू कश्मीर तक ले गए पता नहीं शायद मेरा परिवार सालों पहले वहां से आया मैंने सोचा कि अजीब सी बात है कन्या कुमारी से कश्मीर तक मैं ये इस चोटे से घर को ले जा रहा हूं और यहां मुझे लग रहा है कि मैं वापिस अपने घर जा रहा हूं कश्मीर में हम गुस्ते हैं वैली से पहले बर्फ है धूप है जैसे आज और हजारों लोग हमारे साथ चल रहे हैं एक लड़का आता है मेरे पास मेरे साथ चलता है और मुझे से कहता है राहूल जी मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं मैंने का क्या कहता है राहूल जी जब कश्मीर के लोगों को दुख होता है जब हमारे दिल में चोट लगती है तो बाकी हिंदुस्तान के लोगों को खुशी क्यों होती है मैंने का गल्ट फेहमी में हो ऐसी कोई बात नहीं है मैं कन्या कुमारी से यहां तक आया हूँ मैं दावा दे के कह सकता हूँ कि करोणों लोगों के दिल में यह भावना नहीं है करोणों लोग हर हिंदुस्तानी के दर्द के साथ हर हिंदुस्तानी के साथ खड़े हैं चुने हुए लोग हैं मैंने कुआ चुने हुए लोग हैं जो खुश होते हैं हजारों में होंगे मगर हिंदुस्तान में करोणों लोग है मेरी आँख में आँख मिलाता है कहता है राहूल जी आज आपने मुझे बहुत खुश कर दिया आपने मुझे बहुत खुश कर दिया बातचीत करते हुए में देख रहा था चारों और तिरंगा सडक पर तिरंगा, पहनों पर तिरंगा, पीछे तिरंगा, आगे तिरंगा, सब चके तिरंगा फिर हम वैली में घुशे वैली में घुशते हैं बादल चा जाते हैं दूप गायब हो जाती है और जैसे ही हम घुशते हैं पुलिस वालों ने हमें कहा था कि दो हजार लोग आएंगे मेरे सिक्यरिटी वालों ने सोचा था दो हजार लोग आएंगे जैसे ही हम घुशते हैं वहाँ पे चालिस हजार लोग खड़े जैसे ही पुलिस वालों ने 40,000 लोगों को देखा रसी छोड़ के भाग गए हम देख रहे हैं जिसको रोप पार्टी कहते हैं वो सब गाइब हो गई सब गाइब हो गई मैं देख रहा था हिंदुस्तान के सबसे terrorist-infested जिले में जहां भी आप देखो तिरंगा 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 सब जगे मैंने सिर्फ सवाल पूछा भाईया बता दो रिष्टा क्या है और मैंने ऐसे एक फोटो दिखाई ऐसे फोटो दिखाई उसमें नरेंद्र मोधी जी ऐसे बैठे है नरेंद्र मोधी जी अदानी जी के हवाईजाज में रिलाक्स करते हुए दिख रहे हैं तो मैंने पूछा भाईया बता दीजे रिष्टा क्या है अब आपने नोटेस किया होगा कि पूरी की पूरी सरकार सारे के सारे मंत्री अदानी जी के रक्षा करने लग गए कहते हैं जो अदानी जी पे आकरमन करता है वो देश द्रोही है मतलब अदानी जी देश के सबसे बड़े देश बग बन गए और BJP और RSS इस व्यक्ति की रक्षा कर रही है सवाल ये उठता है रक्षा क्यूं कर रही है क्या है सदानी में जो BJP और RSS को सब मंत्रियों को इसकी रक्षा करने की जरूरत पड़ रही है नहीं सुनिये और सबसे बड़ा सवाल सबसे बड़ा सवाल ये जो शेल कंपनीज हैं जो हजानों करोड रुपिया हिंदुस्तान भेज रही हैं ये किसकी हैं इसमें किसका पैसा है अधानी जी डिफेंस इंडस्री में काम करते हैं डिफेंस इंडस्री में काम करते हैं और हिंदुस्तान की सरकार को ये भी नहीं मालूं कि अधानी जी के Shell Companies अब हर इसमें Investigation क्योंग नहीं हो रहा JPC क्यों नहीं हो रही Defence का मामला है देश की रक्षा का मामला है पता तो लगाना चाहिए ये पैसा किसका है Shell Companies किसकी है मगन नहीं तो ये बहुत बड़ा सवाल है L.I.C. का इंवेस्मेंट है उनका नुक्सान हुआ है औस्टेलिया में फोटो दिखती है नरेंदर मोधी जी बैटे हैं स्टेट बैंक चेमन बैटे हैं वहां के चीफ मिनिस्टर बैटे हैं अदानी जी बैटे हैं एक मेज पर स्टेट बैंक एक बिलियन डॉलर का लोन दे रहा है नरेंदर मोधी जी उस मेज पर क्यों बैठे हैं क्या लेना देना नरेंदर मोधी जी का स्टेट बैंक और अदानी के बीच में क्या लेना देना तो ये सवाल है और ये सवाल मैंने पूछे नरेंदर मोदी जी से पूछे, बहुत सीधा जवाब था, कोई रिष्टा नहीं है, सिंपल सा जवाब था, हमने पूछा रिष्टा क्या है, नरेंदर मोदी जी कह सकते थे, कोई रिष्टा नहीं, मगर रिष्टा है, रिष्टा है, भाई और बेनो, अदानी, अदानी जी और मोदी जी एक है, एक है, और देश का पूरा का पूरा धन, पूरा का पूरा धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है, एरपोर्ट, स्पोर्ट्स, डिफेंस, इंफ्रस्ट्रक्चर, स्टोरेज, एग्रिकल्च्रल स्टोरेज, सेब, हिमाचल प्रदेश में सेब, कश्मीर में सेब, पूरा का पूरा धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है, और जब हम प्रदान मंत्री से पूछते हैं, ये 609 से 2 कैसे पहुचा, बस ये बता दीजिये रिष्टा क्या है, हमारी पूरी की पूरी स्पीच एक्सपंज हो जाती है, कारगे जी की पूरी की पूरी स्पीच एक्सपंज हो जाती है, अदानी जी के बारे में हिंदुस्तान के पार्लिमंट हाउस में सवाल नहीं पूछा जा सकता है हम पूछेंगे एक बार नहीं, हजारों बार पूछेंगे रुकेंगे नहीं जब तक सचाई नहीं निकलेगी अदानी जी की सच्चाई नहीं निकलेगी तब तक हम नहीं रुकेंगे क्योंकि और इसका एक कारण है भाईों और बहनों और खास तोर से जो लोग अदानी जी के कमपनी में काम करते हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ ये आपकी जो कमपनी है ये देश को नुकसान पहुचा रही है ये देश के पूरे के पूरे इंफ्रस्ट्रक्चर को छीन रही है बाईयों और बहनों याद रखिए अजादी की लड़ाई भी इस्ट इंडिया कमपनी के खिलाफ हुई थी वो भी एक कमपनी थी उस कमपनी ने भी हिंदुस्तान का सारा धन सारा इंफ्रस्ट्रक्चर पोर्ट्स सारा गसारा उठा लिया था इतिहास रिपीट हो रहा है इतिहास रिपीट हो रहा है ये देश के खिलाफ काम हो रहा है और अगर देश के खिलाफ काम होगा तो कॉंग्रेस पार्टी खड़ी हो जाएगी लड़ जाएगी आकरी बात कहना चाहता हूँ देखिए ये पार्टी तपस्वियों की पार्टी है ये पुजारियों की पार्टी नहीं है ये तपस्वियों की पार्टी है ये तपस्या की पार्टी है और आपने देखा आपने देखा छोटी सी तपस्या की चार महीने की तपस्या की और आपने देखा कॉंग्रेस पार्टी में कैसी जान आई कॉंग्रेस पार्टी के कारेकरता में कैसी जान आई देश में कैसी जानाई तपस्या बंद नहीं होनी चाहिए तपस्या बंद नहीं होनी चाहिए प्रोग्राम चलना चाहिए तपस्या का प्रोग्राम होना चाहिए उसमें हर कॉंग्रेस के कार्यकरता को शामिल होना चाहिए हर नेता को शामिल होना चाहिए उस प्रोग्राम में दर्द लगना चाहिए, मुश्किल होनी चाहिए, पसीना निकलना चाहिए, चोट लगनी चाहिए कारगे जी, कॉंग्रेस के प्रेजिडेंट हैं, सीनियर नेता बैठे हैं तपस्या का प्रोग्राम बनाईए, हम सब मिलकर तपस्या में शामिल होंगे, अपना खून, अपना पसीना इस देश को देंगे और जैसे मैं आपको गैरंटी देता हूँ, जैसे ही हम तपस्या में खड़े हो जाएंगे, पूरा का पूरा हिंदुस्तान हमारे साथ तपस्या में खड़ा हो जाएगा, क्योंकि ये देश तपस्यों का है तो प्रोग्राम बनाईए, कारगेजी प्रोग्राम बनाईए, आपकी पूरी की पूरी टीम, जिसमें मैं शामिल हूँ, कॉंग्रेस के सब नेता शामिल है, हर एक कार्यकरता शामिल है, देश की जनता शामिल है, उस प्रोग्राम को हम चलाएंगे, तपस्या करेंगे, अप बहुत बहुत दन्य वाद, जेहें दॉसकाद।